Hello everyone, सो आज हम कवर करेंगे इंपॉर्टेंट हाइलाइट्स अपने Agriculture Census और Livestock Census की। एक फास्ट एंड फ्यूरियस वाला राउंड होगा ये। इसके अंदर फटाफट से हम जो भी अपनी इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, because अब बहुत ही कम डेज रह गए हैं, एक वीक से भी कम रह गए, अब आपको फटाफट सारे के सारे जो इंपॉर्टेंट डाटा सेट्स हैं उनको कवर करना है। तो उसी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं अपने Agriculture Census और Livestock Census का, इसके अलावा तीन और सेंसस हैं, उनके भी नेक्स्ट पार्ट का जो वीडियो आएगा उसके अंदर कवर करेंगे। बस इस वीडियो के अंदर हम फटाफट से एक बार Agriculture Census और Livestock Census के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को कवर करते हैं। So with this, without wasting any further time, let's start our video. See, okay, Agriculture Census. पहला Agriculture Census कब स्टार्ट हुआ था? नाइनटीन सेवेंटी, उन्नीस सौ सत्तर के अंदर। और अब तक कितने हो चुके हैं? टेंथ हो चुके हैं, राइट। ओके, जो लेटेस्ट था वैसे वो जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू के अंदर उसका डाटा रिलीज होना है, बट अभी तक ऑफिशियल उसको नहीं किया गया है, राइट। सो इसीलिए जो लास्ट अपना सेंसस हुआ है ट्वेंटी फिफ्टीन सिक्सटीन के अंदर, हम उसी के डाटा को रीड करते हैं, which is very important also. Okay, और हर पांच साल बाद सेंसस को कंडक्ट किया जाता है। It is after every five years. Okay, this is an important fact. Okay, next see, कौन सा है अभी? टेंथ Agriculture Census है ये। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि दसवां Agriculture Census है ये। ये भी ध्यान रखना है, क्योंकि इससे एज सच सेंसस के बारे में भी पूछ सकते हैं वो कि सेंसस कौन से नंबर का है। It is tenth Agriculture Census year twenty fifteen sixteen, दो हज़ार पंद्रह दो हज़ार सोलह। ओके, रेफरेंस पीरियड क्या होता है इसका? जुलाई से जून। जो Agriculture Census के लिए जो ईयर लिया जाता है जुलाई से लेके जून तक होता है। So these are the important facts. Now अब उसकी फाइंडिंग्स के पहले जो ये लैंड होल्डिंग्स के साइज के अकॉर्डिंग, इस पे भी डाउट आते हैं। तो मार्जिनल फार्मर्स जो होते हैं, विच किनको बोला जाता है? देखो तीन कैटेगरी होती हैं अपनी basically, small, medium, marginal, sorry marginal, small and medium और लार्ज, ऐसे चार कैटेगरीज होती हैं। बट इसके अलावा एक स्मॉल मीडियम भी होती है, semi medium, sorry. So these are the categories, marginal, small, semi medium, medium and large. In categories में अकॉर्ड ये जो कैटेगरीज हैं, क्या बेसिस है इनका? Size group of holdings. Okay, तो मार्जिनल के अंदर कौन आएगा? जिसके पास एक हेक्टेयर से भी कम लैंड होगा, those are called as marginal farmers. Small किसको बोलेंगे? एक से दो हेक्टेयर के बीच में। इंपॉर्टेंट डाटा है, इसको याद रखिए, भूलना नहीं है। सेमी मीडियम दो से चार हेक्टेयर, मीडियम चार से दस हेक्टेयर और लार्ज दस हेक्टेयर से भी ज्यादा। तो ये कैटेगरीज है।
Right, marginal, small, semi medium, medium और लार्ज। मार्जिनल कौन से हैं? एक हेक्टेयर से कम, स्मॉल एक से दो हेक्टेयर, सेमी मीडियम दो से चार हेक्टेयर, मीडियम चार से दस हेक्टेयर और लार्ज लार्ज कौन से होंगे? More than ten hectares. Okay, next. So ये इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स जो सर्वे से हमें Agriculture सेंसस के अंदर निकली हैं। सबसे जो पहली चीज कि जो total number of operation holdings in the country कितनी है? 146.45 मिलियन। कितनी हो गई है? 146.45 मिलियन। ये क्या है? Operational holdings. Okay, next. Now total operated area कितना है? 157.14 मिलियन। कितना है total operated area? 157.14 million hectares. Okay, then उसके बाद अब क्या देखा गया है कि जो विमेन, जो आई, जो विमेन के अंदर जो ऑपरेटेड एरिया है, विमेन के अंदर जो ऑपरेटेड एरिया वो कितना है? 11.57%। Operated area under the control of women कितना है? 11.57% of the total. Okay, ग्यारह दशमलव सतावन परसेंट विमेन के अंडर है जो ऑपरेशनल एरिया है। Okay, then average size of agriculture land hold decline to कितना? एवरेज साइज कितना है? 1.08 हेक्टेयर। इंपॉर्टेंट डाटा है कि जो average size, average land holding का जो साइज है वो 1.08 हेक्टेयर है। This is an important fact. Okay, average agriculture land holding size कितना है? लैंड होल्डिंग एवरेज साइज कितना है? 1.08 हेक्टेयर। नेक्स्ट, ओके, अब ये वाला जो फैक्ट है यहाँ पर जो हमने कैटेगरीज देखी ना, सबसे ज्यादा परसेंटेज ऑब्वियसली किसके पास है इंडिया के अंदर? मार्जिनल के पास है। कितना? 68.5%। जो हमने कैटेगरी देखी थी अभी, स्मॉल और sorry marginal, small, semi medium, medium और लार्ज, सबसे ज्यादा किसमें होगा? एज सच मार्जिनल फार्मर्स, और कॉम्बिनेशन के अंदर स्मॉल और मार्जिनल के पास टुगेदर कितना है? 86.08%। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। स्मॉल और मार्जिनल का मिला के कितना है? 86.08%, और एज सच हाईएस्ट किसका है? मार्जिनल का, 68.5%। Then comes gross cropped area. Gross cropped area कितना है? 191.76 million hectare. Gross cropped area कितना है? 191.76 मिलियन हेक्टेयर। ओके ओके अच्छा, अब ऐसे एक चीज आप पूछोगे, यहाँ पीछे रह गया कि टोटल ऑपरेटेड एरिया क्या होता है। देखो, इसको समझने के लिए सिंपल सी चीज है कि इंडिया का टोटल एरिया कितना है? Approximately 328 million hectares. Total area of India approximately इतना है। तो उसमें से Agriculture के अंदर कितना है? 157.14 मिलियन हेक्टेयर्स। ओके, ये ऑपरेटेड एरिया होता है। Okay, now gross cropped area. अब ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया क्या होगा कि जो मान लो एक फार्मर है, उसके पास लेट से दो हेक्टेयर लैंड है, तो ये उसका ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया होगा, बट वो दो हेक्टेयर लैंड पूरा तो यूज नहीं कर रहा होगा, तो जो जितना वो यूज कर रहा होगा वो उसका नेट क्रॉप्ड एरिया होगा। ओके, सो जो ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया है वो कितना है? 191.76 million hectares. Okay, now the percentage share of the net sown area in the operated area is highest in, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं।
कि कौन सी स्टेट का जो है percentage of net sown area in operated area. अब ऑपरेटेड एरिया में से जो net sown area, operated area तो टोटल लैंड को बोल रहे हैं, Agriculture के लिए डेडिकेटेड है, उसमें से जो नेट सोन एरिया है कि जहां पर एक्चुअली Agriculture हो रहा है, वो उसका परसेंटेज का शेयर सबसे ज्यादा किस स्टेट के अंदर है, तो that is Gujarat with 98.3%, which is very good. Okay, then the percentage share of net irrigated area to net sown area, कि जो net irrigated area to the net sown area यहाँ पर सबसे, तो वो कौन सी स्टेट में है सबसे ज्यादा? उत्तर प्रदेश, यूपी के अंदर 83.3.2%। Okay, then the percentage share of gross irrigated area to gross cropped area, वो भी कहाँ हाईएस्ट है? ऑब्वियसली उत्तर प्रदेश के अंदर। तो जब इरिगेशन की बात आएगी, परसेंटेज शेयर किसका ज्यादा है? उत्तर प्रदेश का, ऐसे आप याद रख सकते हैं। ओके, और जब नेट सोन एरिया की बात आएगी तो गुजरात है। Okay, then the cropping intensity has remained static at 1.37। Cropping intensity कितनी है? 1.37। हाईएस्ट क्रॉपिंग इंटेंसिटी कितनी गई है? 1.97। ओके, ये एवरेज है, और हाईएस्ट कितनी गई थी? 1.97। ओके, अब now highest number of operational holders की स्टेट में सबसे ज्यादा है? यूपी। हाईएस्ट ऑपरेटेड एरिया कहां पर ज्यादा है? Rajasthan. Okay, these two facts are very important. Highest number of operation holders कहां पर है? यूपी में। हाईएस्ट ऑपरेटेड एरिया कहां पर ज्यादा है? राजस्थान में। Okay, now comes livestock census. अब किसकी बारी है? लाइव स्टॉक सेंसस की। ओके, तो अब जो करंट लाइव स्टॉक सेंसस है वो कौन सा है? Twentieth livestock census. It is what? Twentieth livestock census. Obviously ministry of fisheries conduct कराती है इसको। ओके ओके, तो लेट्स मूव फर्दर। बाकी सारे फैक्ट्स यहीं पर है कि आफ्टर एवरी फाइव ईयर्स ये भी हर पाँच साल बाद कंडक्ट किया जाता है। बट जो मेन इंपॉर्टेंट है कौन से नंबर वाला है? ट्वेंटियथ। हाँ, इसको भी याद रख सकते हैं कि हर पाँच साल बाद कराया जाता है। तो मेरी एक डिटेल्ड वीडियो भी अवेलेबल है यूट्यूब पे, जिसमें मैंने इसको डिटेल में डिस्क्राइब किया हुआ है दोनों सेंसस को, आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को हाईलाइट करने के लिए मैंने वीडियो बनाई है, इसके अंदर आप फटाफट जो इस सेंसस के भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको एक बार कवर कर लेंगे। ओके, तो नेक्स्ट, अब टोटल लाइव स्टॉक की अगर हम बात करें पहले एक बार, ओके, जो टोटल लाइव स्टॉक है as such complete population total livestock कितनी है? 537.8 मिलियन। कंप्लीट पूरे इंडिया के अंदर कितनी लाइव स्टॉक है? 537.78 million. Okay, this is important. Then अब उन लाइव स्टॉक में से डिस्ट्रीब्यूशन देखते हैं लाइव स्टॉक की, सबसे ज्यादा किसकी है? कैटल।
कैटल एक जेंडर न्यूट्रल टर्म होती है बेसिकली, इसके अंदर जो अपनी काउ और ऑक्स वो आ जाते हैं, राइट, जनरली उसके अंदर और भी कैटेगरी, लेकिन उन्हीं को बेसिकली बोला जाता है। तो सबसे ज़्यादा किसकी परसेंटेज है? ऑब्वियसली कैटल की, विद 35.94%। आप इसको अप्रोक्सीमेटली 36% से भी याद रख सकते हैं। ओके, देन सेकंड नंबर पे कौन सी है? गोट विद 27.80%, जिसको पुअर मैंस काउ भी कहा जाता है। Then comes buffalo with 20.45 percentage. Okay, then sheep with 13.87 percentage, then pig with 1.69% and then the remaining. ये इंपॉर्टेंट डाटा है, जरूर याद रखना है। First, second, third, fourth, then fifth. Okay, okay. Now अब स्टेट वाइज अगर एक बार रैंक देख लें हम, ठीक है, अगर हम स्टेट वाइज देख लें कि टोटल लाइव स्टॉक अगर हम की बात करें, सबसे ज्यादा टोटल लाइव स्टॉक सबसे ज्यादा किस स्टेट के अंदर है? उत्तर प्रदेश, राइट। ओके, और जब हम कैटल की बात करें, सिर्फ ऐसा सिर्फ कैटल की बात करें तो कैटल कहां पर है? वेस्ट बंगाल। किस स्टेट के सबसे ज्यादा कैटल की पॉपुलेशन है? वेस्ट बंगाल के अंदर। देन अगर हम बफेलो की बात करें तो बफेलो तो अपने यूपी के अंदर ही है। बफेलो कहां पर है? यूपी के अंदर। देन गोट, ये भी इंपॉर्टेंट है, गोट, गोट कहां पर है? राजस्थान। गोट कहां पर है? राजस्थान। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें याद रखने का वैसे मेरे कैटल है, बिकॉज कैटल हमें नॉर्मली लगेगा यूपी, बट वो यूपी नहीं है, वेस्ट बंगाल है। But as such total livestock population सबसे ज्यादा कहाँ है? यूपी के अंदर। और बफेलो कहाँ है? यूपी के अंदर। ओके, सबसे ज्यादा, राइट। एंड देन पोल्ट्री कहाँ पर है सबसे ज्यादा? तमिलनाडु। पोल्ट्री कहाँ पर है? तमिलनाडु। पिग, पिग कहाँ पर है? आसाम के अंदर। इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि वहां पर पिग की कंजम्पशन बहुत ज्यादा है, तो सबसे ज्यादा कहाँ पर है? आसाम के अंदर। ओके, कैमल ऑब्वियसली सबसे ज्यादा कैमल कहाँ पर होगा? राजस्थान। ओके, पोल्ट्री कहाँ पर है? तमिलनाडु। गोट कहाँ पर है? राजस्थान। कैटल कहाँ पर है? अपना वेस्ट बंगाल, राइट। बफेलो कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश। ओके, शीप, शीप कहाँ पर है? तेलंगाना। तो these were the important facts which you need to remember from the livestock population. Okay, see, अच्छा डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर, यहाँ पर आपके लिए एक्सप्लेनेशन में लिख दी। ओके, यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जो हाईएस्ट ग्रोथ रेट अगर हम बात करें, सी डाउन हेयर, कि जो ग्रोथ रेट हुआ है पिछले सेंसस से सबसे ज्यादा किसमें देखा गया है? कैमल के अंदर विद 37.505%। और हाईएस्ट डाउनफॉल किसमें देखा गया? डोंकी के अंदर विद 61.23%। This is also important. Okay, so these are the important facts as far as this agriculture census and the livestock census is concerned. Okay, see graphical representation भी है यहाँ पर, सबसे ज्यादा कहाँ पर है लाइवस्टॉक पॉपुलेशन? उत्तर प्रदेश के अंदर। ओके, ओके।
Okay, so with this we have reached the end of our video. Now if you want still want to prepare, कि आपको अभी लग रहा है कि आपका मॉड्यूल कोई वीक है या आपको टेस्ट सीरीज चाहिए या आपको किसी भी वे में कोई पर्टिकुलर टॉपिक प्रिपेयर करना है सिर्फ, तो abhipedia has all the options for you, right. We have also the module courses जिसके अंदर आप ARD और ESI को अभी भी क्विक रिवीजन के साथ एक थोड़ा अच्छे तरीके से और अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं। तो उसके लिए आप abhipedia पे लॉगिन कीजिए। और प्राइजेस हमने इतने अफोर्डेबल रखे हुए हैं आपके लिए because Abhipedia believes price should not be hindrance in your career. Okay, so और आपको जो भी ऑप्शन चाहिए, micro courses are also available. All we want कि आपके एग्जाम आप एक पूरी फुल प्रिपरेशन के साथ दीजिए, जो भी आपका वीक एरियाज है उनको उन पे काम कीजिए, उनको रेक्टिफाई कीजिए। That is the reason we have we have come up with a lot of options for you. Okay, so with this I wish you all very good luck. And one last request, if you are liking our video, please do give us a thumbs up and share our videos. And I sincerely hope that you are, you clear your exam with flying colors. Okay, so with this, I wish you all very good luck. We will meet in the next video where I will bring the remaining reports of ARD and other important topics of for NABARD Grade A Phase 1 exam. Okay, so with this, thank you and have a nice day.